Delhi के Malviya Nagar के Baba Ka Dhaba तो आपको याद ही होगा। पिछले साल बाबा सोशल मीडिया पर गजब छाए। You-tuber Gaurav Wasan ने उनकी मुफलिसी का वीडियो बनाया जो खूब वायरल हुआ और दिल वालों की दिल्ली उनकी मदद के लिए दौड़ी चली आई। Baba Ka Dhaba चल पड़ा। बाबा यानी Kanta Prasad को दान में पैसे भी खूब मिले। बाद में उन्हीं पैसों को लेकर उसका Gaurav Wasan से विवाद भी हुआ। मामला थाने तक पहुंचा। खैर, इन सब के बीच बाबा ने अपना ढाबा बंद कर दान में मिले पैसों की मदद से बीते साल दिसंबर में धूमधाम से एक नया रेस्टोरेंट खोल लिया था। ढाबे में जहां Kanta Prasad और उनकी पत्नी खुद खाना बनाते थे, वहीं रेस्टोरेंट में वो काउंटर पर बैठने लगे। दो रसोइये और एक वेटर काम पर रख लिया। शुरू में रेस्टोरेंट चला भी, लगा कि बाबा के दिन फिर गए, लेकिन शुरुआती उत्साह के बाद कस्टमर धीरे-धीरे कम होते चले गए, खर्चा बढ़ता गया और आमदनी कम होती चली गई। खुद Kanta Prasad ने बताया कि उनका रेस्तरां में पांच लाख रुपए का निवेश हुआ था। तीन लोगों को काम पर भी रखा। उनका एक महीने का खर्च एक लाख रुपए था, लेकिन महीने में आमदनी हो रही थी चालीस हजार रुपये। भारी नुकसान का नतीजा ये हुआ कि Kanta Prasad को अपना रेस्टोरेंट बंद करना पड़ा। बाबा कहते हैं कि उन्हें रेस्टोरेंट खोलने की गलत सलाह दी गई और उन्हें काफी घाटा सहना पड़ा। उनके सारे पैसे खत्म हो गए। बताया जा रहा है कि नया रेस्टोरेंट तीन महीने बाद ही बंद हो गया था। बाबा ने इसके लिए भी एक सामाजिक कार्यकर्ता तुषांत अदलखा को दोषी ठहराते हुए कहा, कुल पांच लाख रुपए के निवेश में से हमें रेस्टोरेंट बंद होने के बाद कुर्सियों, बर्तनों और खाना पकाने की मशीनों की बिक्री से केवल छत्तीस हजार रुपये की ही वसूली हो पाई। दूसरी तरफ अदलखा Kanta Prasad के आरोपों को गलत बता रहे हैं। वे रेस्टोरेंट बंद होने का दोष Kanta Prasad के दो बेटों को देते हैं। उन्होंने कहा, रेस्टोरेंट स्थापित करने से लेकर ग्राहकों को लाने और खाने की होम डिलीवरी के लिए ऑर्डर देने तक हमने सब कुछ किया। इसके सिवा और क्या कर सकते थे। प्रसाद के दो बेटों ने रेस्टोरेंट की कमान संभाली, लेकिन वे शायद ही कभी काउंटर पर रुके। होम डिलीवरी के लिए काफी ऑर्डर आते थे, लेकिन दोनों उन्हें पूरा करने में विफल रहे। बहरहाल, अब Kanta Prasad फिर से उसी फूड स्टॉल यानी Baba Ka Dhaba पर लौट आए हैं, जहां से वो फेमस हुए थे। लेकिन कोरोना और लॉकडाउन के चलते यहां भी उनकी आमदनी काफी कम है। कुल मिलाकर बाबा वहीं आ गए जहां से उन्होंने शुरुआत की थी। टीवी बिहार झारखंड की रिपोर्ट।